बाह दोस्तों, हवे आपने पाठने समझिये। विवाह थया त्यारे हुँ आई स्कुल मा भणतो हतो। ए हुँ आगल लखी गयो छु। ते वेला, अमें त्रोणे भाई एकज स्कुल मा भणता। जेस्ट बंधु उपला धोरण मा हता। ने जे भाई ना विवाह नी साथे मारा थया हता। ते मारा थी एक वर्ष आगल हता। विवाहनू परिणाम ए आवियो के अमारू बै भाईनू एक वर्ष नकामो गयो। मारा भाईने सारू तो ए थी ए विशम परिणाम आवियो। विवाह पची ते निशाल मा नज रही शक्या। आवू अनिश्ट परिणाम तो दैव जाने केटला जुवानू नू आवतु हशे। विद्या अभ्यास ने विवाह ब्यव एक साथे तो हिंदू संसार माज होए। मारो अभ्यास चालू रहो। है स्कुल मा हुँ ठोट निशालियो न गणातो। शिक्षकोनी प्रीती तो हम्मेशा साचवी हती। दरेक वर्षे माबापने विद्यार्तीना अभ्यास तेमज वर्तन विशे प्रमान पत्र मोकलवा माहावता। तेमा कोई दिवस मारू वर्तन के अभ्यास खराब होवानी ठीका थै न थे। बिजा धोरण पची इनामोपन लिधा ने पांचमा तथा छट्था धोरण मा अनूक्र में मासिक चार रुपिया ने दस रुपिया नी शिश्य वर्त्ती पन मली हती। आ मलवा मा मारी होश्यारी करता दैवे वधारे भाग लिधो हतो। ए वृत्तियों बधा विद्यार्थियोंने सारु नहीं पड़ जेओ सोरट प्रांत ना होए तेमा पहलू पद भोगवे तेने सारु हती। चालीस पचास विद्यार्थियोंना वर्ग मा ते काले सोरट प्रांत ना विद्यार्थी केटला होई शके। मारू पोतानू स्मरण एवू छे के मने मारी होश्यारी ने विशे कई मान नहतु। इनाम के शिश्यवृत्ती मले तो मने आश्चर्य थतु। पण मारा वर्गतन विशे मने बहु चिवठती। वर्गतन मा खोड आवे तो मने रडवू जावे। शिक्षक ने ठपको आपवो पड़े एवू मारे हाथे कई पण थाए। अथवा चिक्षक ने तेवू भासे ए मने अस्तह्य थाई पड़े। एक वकत मार खावो पड़े हतो एवू मने स्मरण छे। मार नू दुखनो हतो। पण हुँ दंडने पात्र गणायो ए महा दुख हतो। हुँ खूब रड़े हो। आ प्रसंग पहला के बीजा धोरणो छे। बीजो प्रसंग सातमा धोरणो छे। ते वकते दोराब जी एदल जी गीमी हेड मास्तर हता। ते विद्यार्थी प्रिय हता। केम के तेओ नियम जाडवावता। पद्धती सर काम करता ने लेता। तथा शिक्षण थीकावता। तेमने उप्ला धोरणना विद्यार्थियोंने सारू, कसरत, क्रिकेट, फरज्यात कर्या हता। मने तेनों अणगामों हतो। फरज पड़ी ते पहलातो कदी कसरत क्रिकेट के फुटबॉल मां गयोज नहतो। न जवा मां मारी शर्माल प्रकृती पन एक कारण हतो। हवे हुँ जो हुँ छुके ए अणगमों मारी भूल हती। कसरतने शिक्षननी साथे संबंध न होए एवा खोटा विचार तेवेडा हुँ धरावतो। पाचलती समझो के व्यायामने लिधे शारिरिक केडवनी ने मानसिक्ता जेवूज स्थान विद्या अभ्यासमा होँ जोई। चता कसरत मानना जवाती मने नुकसानना थय। एम मारे जणाव उचोई। त्यानू कारण ए छे के पुस्तकोबा खुली हवा खावा फर्वा जवानी भलावन वांचेली ते मने गमेली। ने तेथी हाइस्कूलना उपला धुरणों थीज फर्वा जवानी मने तेव पड़ी हती। ते छेवट लगी रही। फर्वू ए पण व्यायाम तो छेज तेथी बारू शरीर प्रमाण मा कसायलू बन्यू। अणगमानू बिजू कारण पिता जीनी सेवा करवानी तिवर इच्छा हतू। निशाल बंदताय के तरत घैर पहुंची सेवामा पड़ी जतो। ज्यारे कसरत फरजियात थाई। ज्यारे आ सेवामा विद्न पड़ी। पिता जीनी सेवा करवाने खातर कसरत नी माफी मलदी जोईये इवी विनंती करी। पन गिमी साहे शाना माफी आपे एक शनिवारे निशाल सवारनी हती। सांजे चार वागे कसरत मा जवानू हतो। मारी पासे घडियाल नौती। आकाश मा बादला हता। ते थी वकत नी कई खबर न रही। बादला थी हूँ छेतरायो। कसरत मा पहुँचू। त्या तो बधा जता रहा हता। बीजे दिव से गिमी साहे बे हाजरी तपासी तो हूँ गेर हाजर निकड़ो। मने कारण पूछियो। मैं तो जे हतू ते कारण बतावियो। तेमने ते साचू नमानियो। ने मारो एक आनो के बै आना एक केटलो हतो ए बराबर याद न थी पण मने दंड थायो। हूँ खोटो ठरयो। मने अतिशाय दुख थायो। हूँ खोटो न थी एक कैम सिद्ध करो। कशो उपायन न रहो। मनमानि मनमा समसमी रहो। रोयो। समझयो के साचू बोलना रे ने साचू करना रे गाफेल पण न रह भूजो ये। आवी गफलत मारा भणतरना समय मा आप पहली अने छिल्ली हती। मने जाखुस मरण छे के छेवटे हूँ ए दंड माफ करावी शक्यो हतो। कसरत मा थी तो मुक्ती मेलवीज निशालना समय पची पोते मारी हाजरी पोतानी सेवाना अर्थ इच्छे छे। एवो पिताश्री नो कागल हेड मास्तरने मलवा थी मुक्ती मल। व्यायामने बदले परवानू राख्यो। तेथी शरीर ने व्यायामन कराव्यानी भूलने सारू कदाच मारे सजान न थी भोगवे पड़ी। पड़ बिजी एक भूलनी सजाया हूं आज लगी भोगवी रहो चो। बनतर मां अक्षर सारा लखवानी जरूर न थी। एवो खोटो ख्याल मारा मां क्या थी आवयो एहूं जान तो न थी पण छेक विलायत जता लगी ए रहो। पच्छी औने मुख्यतवे करीने दक्षिन आफरीकामा जा वकीलोना औने दक्षिन आफरीकामा जनमेला ने भणेला नवयुवकोना मूतीना दान जेवा अक्षरो जोया। त्यारे हूं लजवायो ने पस्तायो। मैं जोयू के नथारा अक्षर ए अधूरी केलवणी नी निशानी गणावी जोये। मैं मारा अक्षर पाचल थी सुधारवा प्रयत्न करयो पन पाके घडे काई काथा चड़े। जुवानी मा जैनी में अउगणना करी। ते हूं आज लगी नथीच करी शक्यो। दरेक नव युवक अने यूती मारा दाखला थी चेते। ने समझे के सारा अक्षर ए विद्यानू आवश्यक अंग छे। सारा अक्षर शिखवाने सारू चित्र कडा आवश्यक छे। हूं तो एवा अभीप्राय उपर पहुंच्यों छू के बालकोंने चित्र कडा प्रथम शिखव विजोईये। जैम पक्षियों, वस्तुओं वगेरेने जोई बालक तैने याद राखी सहजे ओलखे छे। तैमज अक्षर ओलखता शिखे। ने जारे चित्र कडा शिखी चित्रो वगेरे काडता शिखे। तैना अक्षर चापेल जिवा थाए। आ कालना विद्याभ्यासना बीजा बैस मरण नौंधवा लायक छे। विवाह ने लिधे एक वर्ष भांग्य। ते बचावी लेवानों बीजा धोरण मां मास्तरे मारी पासे विचार करावयो। महनतू विद्यार्थी ने एम करवानी रजा त्यारे तो मलती। आथी त्रीजा धोरण मां हुँ छो मास रहयो। ने उनालानी रजा पहलानी परिक्षा पछी मने चोथा धोरण मां मुक्यो। अहीं थी केटलुक शिक्षण अंग्रेजी मारफते शरू थाए। मने कशी समझ ना पड़े। भूमिती पन चोथा धोरण मां शरू थाए। हुँ तेमा पाचल तो हतोज ने वड़ी ए मुद्दल न समझाए। भूमिती सिक्षक समझावामा सारा हता। पन मने कई गेडज ना बैसे। हुँ घणी वेडा निराश था तो। कोई वेडा एम थाए के बै धोरण एक वर्ष मां करवानू छोड़ी। हुँ 30 धोरण मां चाल्यो जाऊ। पड़ एम करू तो मारी लाज जाए। ने जैने मारा खंत उपर विश्वास राकी। मने चड़ावानी भलामन करी हती। ते शिक्षकनी पन लाज जाए। ए भै थी नीचे उतरवानों विचारतों बंधज राक्यो। प्रत्न करता करता ज्यारे युकलिड ना तेरमा प्रमय उपर आव्यो। त्यारे एका एक मने तयो। के भूमीती तो सहलामा सहलो विश्वाई छे। जैमा केवण बुद्धीनों सीधोने सरण प्रयोगज करवानों छे। तेमा मुश्केली शी। त्यार बाद हम्मेशा भूमीती मने सहलो अने रसिक विश्वाई थाई पड़े। संस्कृते मने भूमीती करता वधारे मुश्केली पाड़ी। भूमीती मा गोखवानु तो कईज न मले। त्यारे संस्कृत मा तो मारी द्रश्टी ये। बधू गोखवानु जे रहे। आविशय पन चोथा धोरन थी शरू थैलो छथा धोरन मा हूँ हार्यो। संस्कृत शिक्षक बहू सखत हता। विद्यार्तियों ने घणू शिखवानो लोब राकता। संस्कृत वर्ग ने फार्सी वर्ग वच्चे एक जातनी हरिपाई हती। फार्शी शिखवनार मौलवी नरम हता। विद्यार्तियों माहे माहे वात करे के फार्सी तो बहूश सहलू छे। ने फार्सी शिक्षक बहू भला छे। विद्यार्ति जेटलू करे तेटला थी ते निभावी लै छे। उपन सहलू छे एम सांभ़ी लोभायो ने एक दिवस पार्सी ना वर्ग मां जै बैठो। संस्कृत शिक्षक ने दुख थयो। तेमने मने बोलावयो। तु कौनों दिक्रों छे। इतो समझ तारा धर्मनी भाषा तू नहीं शिखे। तने जे मुश्केली होए ते मने बताव। हुँ तो बद्धा विद्यार्तियोंने सरस संस्कृत शिखववा इच्छू छू। आगण जेता तो तेमा रसना घुंटडा पीवाना छे। तारे M हर्वून जुए। तू फरी मारा वर्गमा बैस। हुँ शर्मायो शिक्षकना प्रेमनी अवगणना न करे शक्यो। आजे मारो आत्मा क्रुष्ण शंकर मास्तर नो उपकार माने छे। कैम के जेतलू संस्कृत हुँ ते वेला शिक्यो, तेटलू पण न शिक्यो होत। तो आजे मारा थी संस्कृत शास्त्रों मा रस लई शकाय छे, ते न लई शकात। मने तो ए पश्चाताप थाए छे के हुँ संस्कृत वधारे न शीखी शक्यों। केम के पाचलती हुँ समझेो के कोई पण हिंदू बाळा के संस्कृत ना सरस अभ्यास विना न जदहवू जोईये। हवे तो हुँ एवु मानू छू के भारत वर्ष न उच्च शिक्षड क्रम मां स्वभाशा उपरांत राष्ट्र भाशा हिंदी, संस्कृत, फार्सी, अर्बी अने अंग्रेजी ने स्तान होवू जोईये। आटली भाशानी स्तंख्या थी, कोई ये दरी जवानू कारण न थी। भाशा पद्धती सर शिखवामा आवे, अने बधा विशयो अंग्रेजी नीज मार्फते शिखवानों ने विचारवानों बोजो आपणी उपर न होए। तो उपली भाशाओ शिखवामा बोजो न थी, एटलूज नहीं पण तेमा अतिशाय रस रहेलों छे। वड़े जे एक भाशा ने शास्त्रिय पद्धती थी शिखे छे, तेने पची बीजानू ग्यान तुलप थाई पड़े छे। खरू जोता, तो हिंदी, गुजराती, संस्कुरुत एक भाशामा गणी शकाए। तेमज फारसी ने अरबी एक गणाए। फारसी जोके संस्कुरुत ने लगती छे, ने अरबी हिब्रु ने लगती छे, छता बनने इसलाम ना प्रगट थया पची खेडाय ली छे। तेथी बनने वच्चे निकट संबंध छे। उरदुने मैं अलग भाशा नती गणी। केमके तेना व्याकरणनों समावेश हिंदी मा थाय छे। तेना शब्दो तो फारसी अने अरबी जछे। उच्चा प्रकारणू उरदु जाननार ने अरबी अने फारसी जानवु पड़े एवु छे। जेम उचा प्रकारणू गुजराती, हिंदी, बंगाली, मराठी जाननार ने संस्क्रुत जानवु आवश्यक छे। थीज बंगाज़क प्रकार समय कने वारसी जावश्यक जावश्यक